सभी को नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे नील गाय और उनसे अपनी फसलों एवं बागों को बचाने के तरीकों के बारे में। हालांकि साथियों, मैं आपको स्पष्ट कर दूं कि अभी तक ऐसा कोई तरीका या तकनीक नहीं बन पाई है जिससे कि इस समस्या का पूर्ण रूपेण निदान पा लिया गया हो, चाहे वो बाड़बंदी हो या करंट या सोलार चलित बाड़बंदी या तारबंदी हो। बहुत ही ज़्यादा ऊंची दीवारें हो तो ही ये पूर्ण रूपेण संभव है, लेकिन चूंकि हम आम किसानों के बारे में बात कर रहे हैं जिनमें से अधिकतर के खेतों में पक्की तारबंदी या ऊंची दीवार नहीं बनी होती है, तो वे अपनी फसलों को इन नील गायों से कैसे बचाएं। चूँकि साथियों, वीडियो के प्रारंभ में जैसा कि मैंने बताया, ये तरीके जिनके बारे में हम बात करने वाले हैं ये कोई सौ प्रतिशत गारंटीड तरीके हो, लेकिन मेरे कुछ किसान मित्रों ने इन तरीकों को अपनाकर बहुत हद तक नील गायों से अपनी फसलों और बागों को बचाया है। जैसा कि साथियों, हम सभी ये जानते हैं कि चोर जब चोरी करने निकलता है तो उसकी पहली पसंद होती है सूना मकान, जहां मालिक ना हो या कहीं बाहर गया हो या कोई चौकीदार भी ना हो, और यदि हो तो भी जाग ना रहा हो। उसी तरह नील गायों के नियंत्रण हेतु आगे वीडियो में हम जिन तरीकों की बात करने वाले हैं उनमें विज्ञान भी है, मनोविज्ञान भी है और कला भी है। तो जिस तरह चोर को किसी घर में किसी के जागने की आहट होती है तो चोर उस घर में चोरी का विचार त्याग कर अन्य घर की तरफ बढ़ जाता है। उसी तरह इन तरीकों से नील गाय या उनका झुंड आपके खेत की फसलों को खाने का विचार त्याग कर आगे की ओर बढ़ जाता है। तो आइए जानते हैं साथियों इन तरीकों के बारे में। तो इन तरीकों के बारे में पहला तरीका यह है कि देसी गाय का ताज़ा गोबर और देसी गाय का ही गोमूत्र लेकर उस ताज़ा गोबर में आधा पानी और आधा गोमूत्र मिलाकर इस तरह का लेप बना लें कि वो छिड़कने लायक हो जाए, ज़्यादा पतला भी ना हो और ज़्यादा गाढ़ा भी ना हो। या तो अपने हाथों से अथवा नीम की छोटी डाली को इस घोल में डुबोकर अपनी फसलों अथवा पेड़ पौधों पर छिड़क दें। प्रथम तो आप अपने मेड़ के चारों तरफ की जो फसलें या पेड़ पौधे हैं उन पर छिड़क दें। चूँकि इस देसी गाय के गोबर और गोमूत्र की गंध नील गाय को पसंद नहीं होती है तो ये आपके खेत में घुसने का विचार त्याग देती है और आगे बढ़ जाती है। चूँकि दोस्तों, इसमें हमें एक सावधानी बरतनी है कि जब हम गाय के गोबर को छिड़कते हैं तो पाँच दस दिन बाद, पंद्रह दिन बाद चूँकि वो सूखता है तो उस गंध में कुछ कमी आती है। तो जब आपको ये महसूस हो कि वो गंध में कमी आई है और सूख चुका है तो पुनः इस प्रक्रिया को पंद्रह बीस दिनों के बाद एक बार पुनः दोहराया जा सकता है। गौमूत्र में एंटीबैक्टीरियल तत्व होते हैं, अतः ये कई बीमारियों से आपकी फसलों और पेड़ पौधों को बचाएगा खाद की तरह काम करता है।
और गोबर
तो कई मेरे किसान मित्रों का अनुभव ये रहा है कि उन्हें फसलों की बढ़वार में भी इस प्रयोग से लाभ मिला है। इस प्रक्रिया को सर्वप्रथम आप अपने खेत की मेड़ की फसलों पर, और मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि कुछ दो से पाँच प्रतिशत फसलों पर छिड़काव करके देखें कि उसका कोई साइड इफ़ेक्ट तो ना ही है, कोई नकारात्मक प्रभाव ना हो। जब आप आश्वस्त हो जाएं तो आप चाहें तो पूरे खेत की फसल या अपने बगीचों के पेड़ पौधों में
इस्तेमाल करें।
इस तरह से बहुत ही सस्ते में खेत के चारों तरफ चार सेट बना दें, ताकि बोतल की आवाज़ जब आती है तो नील गाय को खेत में किसी के होने का आभास होता है, जिससे वे आगे बढ़ जाते हैं। और अग्रलिखित इन तरीकों से भी आप अपनी फसलों को नील गायों से कुछ हद तक अवश्य नियंत्रित कर सकेंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। कुछ नहीं करने से बेहतर है कुछ करके
कुछ हद तक सफलता पाई जाए।
यदि साथियों आपको लगता है कि इस वीडियो में आपने कुछ नया सीखा है तो वीडियो को आगे अपने मित्रों को भी साझा करें। धन्यवाद, आभार। सर्वे जना सुजना भवन्तु, सर्वे सुजना सुखिना भवन्तु। स्वस्ति।